नमस्कार, मीरा नाम है कोयल, मैं मुंबई से ही हूँ और यह पीछे मेरे पेंटिंग्स है मेरे पेंटिंग्स आख जो थीम है, वो है जो मेरी लाइफ की जर्नी अर्टोर्ज सुप्रीम वही मेरी पेंटिंग का थीम है और मैंने यहाँ पे अलग-अलग elements जो भी मेरे मुझे intuitions मिले और वो मेरे साथ life मेरे journey में जुड़ते गए उसी को मैंने अपने पेंटिंग में डेपिक्ट किया है तो हमारा जो यह exhibition है वो 7 days तक का है next Monday तक चलेगा आप लोग मैं रिक्वेस्ट करूंगी आप लोग आईए देखिये सबको यह मैंने जो यह जो यह जरनी के थ्रू फील किया है वो आप लोगों को भी फील हो आप लोगों को भी उतना आनन्द आए थैंक यू लोग डाउन में हम लोग सब इतने टाइम में घर के अंदर बिताए तो बहुत कुछ निस किया हम लोगों ने प्लस बहुत कुछ गेंद भी किया हम लोग जितना पाहर नहीं जा पाई उतना अंदर जाने का टाइम बिला हमें तो वो जो आर्टिस्ट का जो लाइब में वो एक्चिली गैप नहीं था, वो उनका लाइब का जरनी दूसरे साइट पर हो नहीं लगा, तो हम लोगों के लिए मुझे लगता है कि जो क्रियेटिव फिल्ड के साथ जुरे हैं, उनको ए टाइम में बहुत हेल्प मिला अपने क से साथ अंदर जाने के लिए, अंदर जानी के जरनी में अपने आपको लेके जाने के लिए, तो वो और ये हल्प के बाद आज हम लोगों का जो एक्जिविशन हुआ है, तो ये टाइम हम लोगों के एक्स्ट्रा मिला, वो फुल फोकस हम लोग उसी पर दे पाए, हम लोग कभी पॉइंट से भटकते रहते हैं हमारे डेली लाइफ में तो वो फोकस नहीं हटा वो लॉकडाउन पिरियेड में हम लोगों ने बहुत घर के अंदर sketching, painting यह सब बहुत करने का टाइम मिला तो यह हमारे एक यह केरियर के लिए भी एक माइलस्टोन रहा तो और बाहर अभी आज सब के साथ यह शेयर करने का मौका मिला है थैंक गॉड लॉकडाउन खतम हो गया और मलब वो टाइम पर भी एंजोई किया बट यह शेयर करने का मौका भी मिला तो बहुत अच्छा लग रहा है नमश्यार मैं अभीजीत गोशाल मुंबई से आज यहां नहरू सेंटर में इस Amuse Sublime नाम के इस आर्ट एक्जिबिशन को इनौगरेट करने आया था और इतना ज्यादा अच्छा लग रहा है मैं हमेशा बोलता हूँ हम लोग बॉलिवूट के गाने गाते हैं हम आप सभी पसंद करते हैं किसी ने बनाया होता है उस गाने को हम बहुत बार सुनते हैं उस सब के बीच में अपनी मौलिकता को अपनी ओरिजिनालिटी को बरकरार रखते हुए कि मुझे फ्रॉम अपसको रंगों के मात्यम से उतारना और उसको आप तक संप्रेशित करना यह नहीं कि मैंने सिर्फ बना दिया आज यहां पे तीन कलाकार राज माजी, कोयल माजी और जगदीश मोंती तीनों ने हमारे स्थूल जो काए है इसका जो परमुदेशे है उस परम सत्ता के साथ अबिलीन होना या उस तक पहुंचना इन टॉपिक्स पे कमल के जरिए प्रम कमल के जरिए, अबस्ट्रैक्ट के जरिए इतनी सुन्दर पेंटिंग्स की हैं मेरी गुजारिश है मेरी रिक्वेस्ट है प्रार्थना है आप सबीसे जो भी कलारासिक हैं और जो कलारासिक לא भी जिनको किसी भी मोड में, किसी भी रूप में अच्छा लगता हो, ध्यान करना अच्छा लगता हो, या जो ध्यान करने के लिए छुख है, आपने किया भी नहीं है, आप आके यहां पे इन पेंटिंग्स को देखिये, इनके मूल उद्देश्च को जानी हो, उसके पीछे बना चल रही है कला प्रदर्शन आप सब का स्वागत है मैं आके अभीभूत हूँ मेरे पास सच बताओं तो शब्द नहीं है इतनी उच्छ अवस्था की उच्छ अवस्था को रंगों के माध्यम से हमारे सामने ले आने के लिए मैं तीनों को धन्यवाद भी देना चाहता हूं उ सात्मा को प्रणाम है मेरा और आप सबसे ये वजारिश है ये कामना है आमंतरन है कि आप आईये म्यूज सब्लाइम जो तीन काला कारूं द्वारा यहां पर प्रदर्शन ही लगाई गई है नहरू से तो उसको आईये देखिये नमस्ताव उस्थे लगाई पूर्से लगे देकिक वे बदेखियो बने काल्वा ऊट्रण पुरस माईं पुल्ड़ सुचित पूर्सेशन इन है और कि अरे देखिव लो करेंगे अन्यवाद कि आईये देखिये उन थैंग है रजे खुछित सम्हसेता बाई इक क्ई रिए बवाद टो वह झाली को कि अपते हम पायि visit and average प्हाजाइ की most मेंति और बौड ौभू यह झाली को इनकी एंपते है और भाषी कि विवगी Com difficulty Whoo! I am really happy to hear the process of the artists themselves and how they make these paintings from start to, from 0 to, from A to Z basically Really great work We are doing a group painting exhibition over here So there are three artists, myself, Jagdish Mohanti and Khoel Majid एंब देप्रावाई अप्राविन ओदेशा हैं चस्टाइब ली तो अजना कि प्रेशी करेंगा करें जार इंदेशे। प्रेकर वेब चेरी है वेफेए इस जिरी पाइफ। डर बाइफिने में 인हीं इसन सारवography इसान साथ में पाइभा आपना ं barrel । I am trying to bring down the higher level of consciousness into the gross world and whatever I am experiencing in that in life, I am trying to depict in my canvases. So I welcome all of you to our painting exhibition, New Sublime. So it will be there till 9th of May at Meheru Center, Mumbai. Thank you. Namaste, I am Jigdis Mahanti. I am an artist. And we have a show here in Nehru Center from today, 3rd May to 9th May. And we have three artists exhibiting our artworks. My works are here. You can see very colorful and vibrant. I hope that you will enjoy these artworks and the exhibition. There are two other artists also. They are also very wonderful. They have done. And I invite all of you to come here and see the exhibition. I hope you will enjoy it. And there are a few other things also. We have collectibles that also you can see and purchase. But particularly painting, it is a wonderful collection of painting. There are different styles, different way of work and different genre. So please come and have a look. Thank you so much. Good day. I am Sukamal Mahalanavish from Mirarod to come to see the art of Rajamaji Kuala and Jagadish Manthi. Every art has a... want to say something. But I am not a student of art. But so many arts are... have a voice. Only one art from Kuala Molli, that the lotus, was drawn to the tongue from the light, heaven. That is wonderful. Every art. Every art. They want to say something. Our spiritual life. And what we will do in our secondary life. So I am first time from this exhibition and I am enjoy this. Thank you. I have seen this since it started. Since we started painting all of these. Since we started thinking about them. And the journey that he took to reach here and to, like, that he and Kakima, Kuala Kakima, both of them took to reach here and display their paintings. The amazing paintings that they are. It has been amazing. And the exhibition right now, both are fulfilling and I would definitely recommend everyone to come and see this. Thank you. I have come to the gallery here. It was a very good thing. As people are explaining it, they realize how far they have thought about it, how far they have thought about it, how much time they have thought about it. This is a very big thing. So it was a good thing. Thank you. My name is Bhors. Basically, I am an artist, I am an artist, or animation filmmaker, my wife, Nambala. Nividita Ghosh. Nividita Ghosh. Actually, I was in the first time, I was in the exhibition, but it was a good thing. It was a good thing. Nividita Ghosh. तो आर्ट देखने के लिए आर्टिस्ट का माइन का अंदर में क्या है वो भी पताचलता है। किसे का स्टोक बहुत लाइट, किसे का कलर की उपर जादा घंदिया, किसे का मीनिंग बहुत अच्छे से बताया, लेकिन जो ओडियन्स है, उसका लगता है जिए एक एक ड्राइंग का वा एक पेंटिंग का जो इनर मीनिंग, वो अंदर में क्या है, वो अलग अलग टाइप क बिसिकली मेरा अच्छे लगता है, जिए जगदीस जो आप किया था, और राज और कोईल जो किया था, इसका मेहनत अभी देख रहा है, वो पेंडिंग के उपर, तो बहुत अच्छा, ये तीनों आर्टिस के हम लोग के तरफ से अच्छा सुभा कामाना देता हूं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, हलो मैं शोमाली घोशाल, मैं आज आई हूँ नहरू सेंटर के आर्ट गालरी में, आज यहां पे एक अनोखा एक्जिबिशन चल रहा है, पेंटिंग का, आर्टिस हैं, राज माजी, जगदीश मोहनती और कोईल माजी, बहुत खूबसूरत पे अच्छी बात है कि उन्होंने जिस तरह से सोचा एक एक पेंटिंग के बारे में, वो इतने गहरे लेवल पे हैं, कि सुन के बहुत जादा अच्छा लगा, आप सबसे विंती हैं, कि आप लोग जरूर से आए, और ये अनोखे एग्जिबिशन देखने का लाग उठाए, घ जेगाता है तो च्छी अच्छी एगातार में, आप, ज्क्राइश और वोब लाग एक खुए लुए अच्छी अटार से एग्ञिए ये लुए नसे एक लिए दाएखि हम युए आपरिए लुए लुए जरूरे वे मनिफेशिटी कि एबिश्टिटीश टिस एग़ इसन आund पोडकर माcitर्य विरन आज़ इस अ entering या इस कि द अ अ मि था माट कीम ह्पी टीविटें रैटिस्थ प्रृति कि पोडूल इसां सबस्तार इसलिगोथ मेज प्रॉंथ और प्रेस्के प्रेस्ट ऑन वर्परा कई रिस भालमार्क बिधन कि प्रेस्ट व को यह है। वा थिस्वा रादनी समने म्षब इसे टीमज टेस्टेटी इसे फिस्वार्स टी धर्सुटडूर। से साफंगा, क्या चिए की की थे लागानू को एक जए को वे से सब्सक्राइब। एक जए सबस्क्राइब। जी रहीं से मीजिए के लाज लेकी को की को आफ गर्टीश पिश्ड में तो यह प्सकृत अधनोए पारत के रहत ओर रहें को सम्सक्राइब के लिए सब्सक्वाइश परतौत अविहां के लिए पत्रेस बिए्सका तर देखिन स्थ कि अधने भीयचेट आग जाएव गल्चेस पूल्च जा कि अधने सताग प्यच्वा प्रश ये लगवेडर ये पा यो रदाट आप यूटार्ट भी गोड़ जा नहीं तो आप अनुट पैजिए खाइश। तो इवर्च पॉर्ड बिद्ट अजिए था इंट अच्छ राजमाजी आप रे कोल माझी ने इन्वाइब गिया था था याप पे आप एंद। यह जो मैने अभी देखा, यह सारे पिंटिंग्स, यह, I mean, it is just not mere art to me, it is an experience. एक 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 आट वर्क, अचली यह अभी आदा एगंटा कुछ है नहीं, एक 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 आट वर्क को देखने के लिए, you need some time to understand the depth of the artist. and gradually when you start looking at a painting, you feel the thoughtlessness, it is very easy to go to that thoughtlessness level. So when we started from here, Raj Majiji's painting, I was like blown away and and that the level, the Shunya Tattwa is there, it is common in all the paintings. So each and every painting is leading you to travel to the Shunya Tattwa. So that is a common part and I am really thankful to Raj Majiji and Kowal Ji and Jagdish Ji for inviting me here. Thank you so much. अपने बच्पन के दोस्तों का आट वर्क देखने के बादे, एक एक आट गैलरी में बहुत ही इंस्पाइरिं है यह, कलरफुल और इतना बड़ा अचीवमेंट यह यह देखता बहुत खुशी हुई. Hello everyone, my name is Ankit Mishra and I would like to start by quoting Dead Word Society, which goes like, you know, medicines, law, business, these are the noble pursuits and poetry, art, music. This is what we are staying alive for. This is the reason to enjoy the life. And meditation being the utmost, the best thing that could ever happen to a human race, meditation. So, Raj, Mahanji and Jagdish and Koyal being, giving a, you know, channel, channel, being a medium to, you know, reach to that level is something that's, I feel very lucky and just, you know, the painting which depicted like the mind being the squirrel, as my sister has already been, you know, has the painting of Raj Mahanji. And it's an abstract painting and I used to, you know, stare at it for endless amount of time. Endless time, you know, and since the mind is a squirrel, it goes in endless direction. So, it's a meditation for me. I cannot even count the duration of the time that I keep staring at that and it's an experience. Thank you so much for, you know, making me a part of this. Thank you so much. So, I want to tell you a very special thing, that when I was married in the year 2020, in the office, I got married. And I know, as I was told in the year 2016, I know, Raj Dada, and I knew that we were going to go to the house of Raj Dada's house. We reached the house of Raj Dada's house. And we had a painting for our wedding, which was a painting that was untitled. It was the title of his title. And I was trying to understand what it is today. Because it's an abstract painting. And when I see that painting, I feel like I've always found something different. So, I found a painting on the house of my house. And I found a painting that I found a painting that has a great wall of mine. And the Raj Dada has given us a gift. So, today I was feeling quite good. I was here and I felt like a painting that I already have one part of these paintings. और I wish कि मैं सज बता हूँ तो आज ऐसे लगा कि सारी पेंटिंग्स मैं खारीद के लेके जाँ तो अभी पता करते हैं क्या है कैसे लेकिन सीरिसली I am again saying that I am really blessed to be here. Thank you so much. जब यहां पर आज आकर कि मैं बहुत ही blessed feel कर रहे हूँ क्योंकि मैं basically खुद भी एक artist हूँ तो सबसे पले तो यह लगा कि राजदादा की paintings की मैं पहले से ही बहुत सारी बाते सुनी थी यहां आकर सर्प्राइज निला कि कोयल वोदी का भी हावे paintings है और जग्दीज जी भी है पर जो inspiration था वो यहां पर आने का राजदादा के लिए ही था और जब यहां पर आई तो ऐसा लगा कि बहुत अच्छा किया मैं यह मुझे बहुत पहले से अटेंड करना चाहिए था और यहां पर आकर ऐसा फील हुआ कि अगर कोई artist की imagination में हम जब जाते हैं इंटर करते हैं जब मैं सारी explanation सिम रहे थी without with every paintings तो ऐसा महसूस किया मैंने कि artist कितना deep सोचता है और उसको सोचने के साथ-साथ अपने कला में उतारना कभी-कभी कितना मुश्किल हो सकता है यह हर दिन की journey हो सकती है मैंने इसलिए पूछा उनसे कि आपको कितना वक्त लगा इसको बनाने के तो अनों ने कहा है कि तीन महिना तो तीन महिने के 24 एक हर एक दिन के 24 घंटे में आपकी सोच जब उस-पेंटिंग पर उतरती है तो उसका क्या फील होगा वो मैं आ पर मैं आपर ब्लेस्ट फील कर रहे हूँ कि मैं यहां पर आज इस एक्सिबशिंग का एक हुसा हूँ और चक्तिष जी की पेंटिंटिंग्स भी मुझे बहुत पसंदाई। कोयल बुदी ने मुझे अच्छी सर्प्राइस कर दिया, मैंने उनके बारे में बहुत सुना था बड़ आज इस एग्जिविशन में देख करके बहुत अच्छा लगा। और राजजडादा, मैं आपकी ट्रूली तूली बहुत बडी थाग। अपसे क्योंकि आज मने पहले रफाअ आपकी इतनी सारी में देख रहें। और थाज म मैं एटनी सारी में इस देख है। यूँर मैं अग। चर्मा, कॉम चाम चाल्काथाराज। हैं दोुदान रेच्छान, फोन राज महाझी, बिन करना बागurity это है। दिप्रुगर अपसाम, you know, I am from दिप्रुगर, which is extreme east of India, but today I am here in the Nehru Center and I have seen the works of Raj Mahji, which are very excellent. I do my name, I am here in the Nehru Center and I am here today, I am here in the Nehru Center. Thank you Raj Mahji and thank you all for actually me and give the opportunity to say something about the buildings. आपकेण लेक्पाइण तो हम यह अपर्ण हम एक आर्टिस्त है, मेरा नाम है भिनाईदोलोई, तो हम यह पर मेरा भी गुरुप सो है, यह आई वह है, मकर सबसे जद अच्छा लगए, यह पर आने के टाइमे में, डाइट साइड में मतलम रेड साइड में सोरी, लेफ प्रसोनली राच का पेंटिंग, उसन डिखायागा हूं, लग को लेके इतना संदर उसके अंदर एक एक थीम बताना चाहते एगा है तो राच को हम बोलना चाहते हैं यह और भी और भी कुछो अर्य कुछ सब काम ना है है जो और भी कुछ आज़ाब हुड इन आथे नंजटीम्स हावा राइछ राजबेश नीच नजग्डेश न एंजगरा हिए ना! तो पर देन्फ न तेन्ट पांट्ट्रेमों पहाल न पंट्रेश विग्लाग। I wish all of you to come here in Nehru Art Gallery and visit this exhibition.